हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे class8 की इंग्लिश रीडर का lesson7 Water Water Everywhere, हर तरफ पानी ही पानी। इससे पहले हम 6 चैप्टर तक के सारे चैप्टर्स का explanation और उसकी एक्सरसाइज देख चुके हैं। तो हम शुरू करते हैं। Do you like rainy season? क्या तुम्हें बरसात का मौसम पसंद है? What happen when it's rain heavily? जब तेज बारिश होती है तब क्या होता है? What will you do in case there is a flu, flood? बाढ़ के आने पर आप क्या करेंगे? On a very heavy rainy day, एक बेहद तेज बारिश वाले दिन, the headmaster of village school discuss the causes and effect of floods with his students. एक गांव के स्कूल के प्रधानाध्यापक अपने विद्या-, विद्यार्थियों से बाढ़ के कारण और प्रभाव के बारे में विचार विमर्श करते हैं। He begins to talk to the student. वह विद्यार्थियों से बात करना प्रारंभ करते हैं। एच एम, एच एम मतलब headmaster. H M, it's raining cat and dogs. बिल्ली कुत्ते बरस रहे हैं। Vinay, sir do you mean cat and dogs are falling from the sky? Vinay कहता है कि सर क्या आपका मतलब है कि आसमान से बिल्लियां और कुत्ते गिर रहे हैं? Headmaster, no no, I mean it's raining heavily. नहीं नहीं, मेरा मतलब है कि जोर की बरसात हो रही है। द आइडियम, यह एक मुहावरा है, cat and dogs is used to indicate heavy rainfall. और कैट एंड डॉग्स को मुहावरे का प्रयोग जोर से बरसात होने को बताने के लिए किया गया है। अर्जुन, ओह इट्स इंटरेस्टिंग, वाह ये तो बहुत ही रोचक था। Headmaster, do you know what a disaster means? क्या आप जानते हैं कि आपदा क्या होती है? डिजास्टर मतलब आपदा। Ashu, no sir I don't know what does it mean. Ashu, नहीं श्रीमान हमें तो नहीं पता इसका क्या अर्थ होता है। Headmaster, disaster is an unexpected event. आपदा एक आकस्मिक घटना को कहते हैं। सच एज एन एक्सीडेंट, जैसे कि कोई दुर्घटना, अ फ्लड कोई बाढ़, और अ फायर या फिर कोई आग। इट किल्स और injuries a lot of peoples. यह बहुत सारे लोगों की जानें जाती हैं और causes a lot of damage to property, या वो लोग घायल हो जाते हैं या संपत्ति का बहुत बड़ा नुकसान होता है।
Sandeep, sir what cause floods? बाढ़ के क्या कारण हैं? Headmaster, flood are caused by heavy rain, bursting of dams और क्लाउड बर्स्ट। बाढ़ भारी बरसात, बांधों के टूटने या बादल के फटने के कारण आती है। Abu, does it mean they are caused by natural forces only? तो अबू कहता है कि क्या इसका अर्थ यह है कि यह केवल प्राकृतिक आप, आपदा है, मतलब ये इसमें कोई हस्तक्षेप मानव द्वारा नहीं किया जाता? Headmaster, no, though flood are mostly caused by natural forces, we also play a role in causing them. नहीं, यद्यपि बाढ़ अधिकतर प्राकृतिक वेगों के कारण आती है, हमारी भी उसके आने में एक बहुत बड़ी भूमिका होती है। महेंद्र, हाउ सर, कैसे sir? Headmaster, by deforestation, faulty dam constructions and breaches in embankments. वनों की कटाई, गलत तरीके से बांधों का निर्माण और तटबंधों में दरार आने के कारण। Richa, breaches in embankments? Richa कहती है कि ब्रीचेस इन एम्बैंकमेंट्स ये क्या होता है? Headmaster, yes, nowadays sorry nowadays pressure of transport routes like railway near river banks causes breach in the embankments, embankments. It is also a cause of floods. हाँ, आजकल आवागमन के मार्गों के दबाव के कारण, जैसे नदी के किनारे के निकट रेलवे लाइन के तटबंधों में दरार आ जाती है, यह भी बाढ़ का एक कारण है। Mahak, sir what are the effect of floods on? Mahak कहती कि सर हमारे ऊपर बाढ़ के क्या प्रभाव पड़ते हैं? Headmaster, there are several ill effect such as destruction of life and property. Epidemics can also occur after flood. कई प्रकार के बुरे प्रभाव जैसे जान माल की हानि, बाढ़ के बाद महामारियाँ भी फैल सकती हैं। एपिडेमिक्स मतलब महामारियाँ, जैसे कि अभी कोरोना हुआ था वो भी एक एपिडेमिक था जिससे बहुत सारे लोग एक साथ प्रभावित होते हैं, वो एपिडेमिक कहलाती है। Kapil, sir what are epidemics? Sir महामारियाँ क्या होती हैं? Headmaster, epidemics are infections disease which spread out over a large population by means of contaminated water, food and air. महामारी संक्रामक रोग होते हैं जो जल, भोजन, हवा के दूषित होने के कारण विशाल जनसंख्या में फैल जाते हैं। Bhavna, oh that's why we have cholera, malaria and diarrhoea after the rain every year. यही कारण है कि प्रत्येक वर्ष बरसात के बाद हैजा, मलेरिया और डायरिया फैलता है। Headmaster, yes, and soil erosion is another ill effect of flood. Headmaster कहते हैं कि हाँ, बाढ़ का एक अन्य बुरा प्रभाव मृदा क्षरण भी है। Ashish, sir, what should we do is in a situation when flood comfort us, confront of us? Sir, हम क्या कर सकते हैं जब हम ऐसी कोई आपदा में फंस जाएं या हमें बाढ़ का सामना करना पड़े? Headmaster, always remember to keep an eye on the water level of the river or the stream, especially when it is raining heavily. नदी या पानी के स्तर का सदैव ध्यान रखो, खास तौर पर जब बारिश बहुत तेज हो रही है। Vijendra, can we go near the river to see the water level? क्या हम पानी के स्तर को देखने के लिए नदी के पास जा सकते हैं? Headmaster, no, never do it. नहीं, ऐसा कभी ना करें। It is risky for childrens. यह बच्चों के लिए खतरनाक है। The watchman और the person on duty should do that. इस कार्य के लिए नियुक्ति, नियुक्त व्यक्ति जो भी वहाँ पर नियुक्त हो वो या चौकीदार को यह काम करना चाहिए। Nisha, sir, last year some childrens of the nearby village went the stream and one of them got drowned. Sir, पिछले साल गांव के कुछ बच्चे नदी का प्रभाव देखने के लिए जलधारा के पास गए थे तो उनमें से एक डूब गया। Headmaster, yes, it's a horrible. हाँ, यह बहुत दुखद है। So always keep a safe distance from a flooded river और अ स्ट्रीम। इसीलिए बाढ़ आई हुई नदी या जलधारा को सदैव सुरक्षित दूरी बनाकर ही रखना चाहिए। Pappu, sir, what should we do when the watchman inform us that the situation is getting worse और अलार्मिंग? हमें क्या करना चाहिए जब चौकीदार हमें सूचना दे कि स्थिति खराब होती जा रही है? Headmaster, now you have to make some necessary arrangements to cope with the situation. अब तुम्हें स्थिति को संभालने के लिए कुछ आवश्यक व्यवस्थाएं करनी होंगी। रचना, व्हाट आर दे? वे क्या हैं sir? Headmaster, first don't get panic in any circumstance.
सबसे पहले हमें किसी भी परिस्थिति में भयभीत नहीं होना है। आंसू, यस सर, जी ठीक है sir. Headmaster, and try to help our parents, और हमें अपने हमारे माता पिता की मदद करने के बारे में कोशिश करना चाहिए। Shubham, how can we help them? हम उनकी मदद कैसे कर सकते हैं? Headmaster, if your house is in danger move out immediately to a safe distance. यदि तुम्हारा घर खतरे में है तो तुरंत एक सुरक्षित दूरी पर चले जाएं। न-, Nagina, should we climb a tree? क्या हम एक पेड़ पर चढ़ जाना चाहिए? Headmaster, no, don't climb a tree, it is, it can be dangerous. नहीं, पेड़ पर नहीं चढ़े, यह भी बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। Headmaster, move towards a higher place. हमें किसी ऊंचे स्थान पर चले जाना चाहिए। It is better to shift to a concrete house like a school building, a temple और अ ग्राम पंचायत भवन। एक कंक्रीट से बने मकान जैसे कि स्कूल की इमारत, मंदिर या ग्राम पंचायत भवन में चले जाना बेहतर है। Balwant, we can we save our cattle sir? हम अपने पशुओं को कैसे बचा सकते हैं? Headmaster, free all of them and try to make them to a safer safer places. उन सभी को हमें छोड़ देना चाहिए और उन्हें भी एक सुरक्षित जगह पर ले जाने का प्रयास करना चाहिए। Abu, what else should we do? और क्या करना चाहिए? Headmaster, take some eatables, clothes and torch और candles, match boxes and other essential items and leave your house for a safer place. कुछ खाने की वस्तुएं, कपड़े, एक टॉर्च या मोमबत्तियां, माचिस और कुछ अन्य ज़रूरी सामान ले जाएं और घर छोड़कर सुरक्षित स्थान पर चले जाएं। Mahak, sir what should we do after the flood? Sir हमें बाढ़ के बाद क्या करना चाहिए? Headmaster, try to clean the disinfect your house and surrounding as early as possible. Always remember, prevention is better than cure. जितनी जल्दी हो सके अपने घर और आसपास के क्षेत्र को साफ और असंक्रमित करने का प्रयास करें। सदैव याद रखें कि इलाज से रोकथाम बेहतर है। Nisha, how to disinfect our houses sir?
हम अपने घर को विसंक्रमित किस प्रकार कर सकते हैं? Headmaster, spray some pesticide like DDT, lime water, kerosene, phenol ETC. कुछ कीटनाशक जैसे डीडीटी, चूने का पानी, मिट्टी का तेल, फिनॉल आदि का छिड़काव अपने घर में और उसके आसपास करें। In the around your houses. But the most important measure is to take care of drinking water. लेकिन सबसे महत्वपूर्ण उपाय पीने के पानी का देखभाल हमें पहले करना चाहिए। Sajid, sir what we do to purify the drinking water? Sir हमें पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए क्या करना चाहिए? Headmaster, use chlorine tablets और प्यूरिफाइंग द ड्रिंकिंग वाटर और बॉयल इट. पानी को शुद्ध करने के लिए क्लोरीन की टिकिया का प्रयोग करें या इसे उबाल लें। Abu, what else do we do, what else should we do sir? इसके अलावा और हमें क्या करना चाहिए? Headmaster, take the member of your family to the hospital and the cattle to a veterinary hospital to get proper medical treatment and the vaccination against disease. अपने परिवार के सदस्यों को अस्पताल और पशुओं को पशु चिकित्सालय उचित इलाज और बीमारियों के टीके लगवाने के लिए हमें ले जाना चाहिए। All student, thank you sir, today you have given us very valuable information. Sir आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें आज बहुत ही मूल्यवान जानकारी दी है। Headmaster, okay now go back to your houses. चलिए अब आप सभी अपने अपने घर जाइए। May God forbid but at any time in future you hear some alarming news like a flood. भगवान ना करे फिर भी यदि भविष्य में किसी भी समय तुम्हें बाढ़ जैसी किसी संकट की सूचना मिले, do shift to a safe place like this school building with your family and neighbours as soon as possible. तो जितनी जल्दी संभव हो अपने परिवार और पड़ोसियों सहित इस विद्यालय की इमारत जैसे किसी सुरक्षित स्थान पर चले जाना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर फिनिश होता है। इसके बाद हम इसकी एक्सरसाइज देखेंगे सेकंड पार्ट में। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you so much.